नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र रघुवंशी और जैसा कि आप सभी को पहले से पता होगा कि 24 जून और 25 जून को अध्यापकों का शिक्षा विभाग में संविलियन को लेकर आंदोलन भोपाल में होने वाला था। तो आज से आंदोलन स्टार्ट हो गया है और वहाँ पर अध्यापकों की जो संख्या आई है उसे देखकर ये आंदोलन सफल माना जा रहा है। तो हम आपको इस वीडियो में वही बताने वाले हैं, क्योंकि अध्यापकों को दो गुट में बांट चुकी शिवराज सरकार पूरी तरह से आश्वस्त थी कि 24 दिसंबर को जो अध्यापकों का आंदोलन होने वाला है वो पूरी तरह से फ्लॉप साबित होगा, परंतु ऐसा नहीं हुआ है। चिलचिलाती गर्मी और भारी बारिश की संभावनाओं के बीच भी हजारों अध्यापक मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में इकट्ठा हो गए हैं और सरकार को अपनी एकता दिखाते हुए शिक्षा विभाग की मांग कर रहे हैं। सोमवार से राज्य अध्यापक संघ के प्रांताध्यक्ष हैं जगदीश यादव अपने साथियों के साथ आमरण अनशन पर भी बैठने वाले हैं। जबकि शिवराज सिंह ने ऐलान किया था कि मध्य प्रदेश के अध्यापक शिवराज सिंह की वादा खिलाफी से नाराज हैं। सीएम शिवराज सिंह ने अध्यापकों से वादा किया था कि अब कोई भी अध्यापक नहीं रहेगा, नए शिक्षा सत्र में सभी अध्यापक शिक्षक कहलाएंगे और शिक्षा विभाग के कर्मचारी माने जाएंगे। इसके बाद कैबिनेट मीटिंग में एक नए संवर्ग के गठन को मंजूरी दे दी गई। अध्यापक इसी के खिलाफ एकजुट हुए हैं। उनका कहना है कि सभी अध्यापकों का शिक्षा विभाग में संविलियन किया जाए और दिग्विजय सिंह सरकार द्वारा मृत घोषित किए गए शिक्षक कैडर को पुनर्जीवित कर उन्हें पदस्थ किया जाए। राज्य शिक्षा जो सेवा बनाया गया है वो किसी भी अध्यापक को मंजूर नहीं है। आज की जो भीड़ अध्यापकों की भोपाल में दिखाई दे रही है उसको देखकर यही लगता है कि उन लोगों को किसी भी प्रकार से राज्य शिक्षा सेवा जो नया प्रस्ताव बनाया गया है वो उनको मंजूर नहीं है। उन्हें पुराना उन्नीस सौ चौरानवे वाला शिक्षा विभाग ही चाहिए जो इसे दिग्विजय सिंह सरकार ने मृत घोषित कर दिया था, उसी को पुनर्जीवित करके अध्यापकों को सहायक शिक्षक, शिक्षक और व्याख्याता के पद पर नियुक्त संविलियन किया जाए। वो नियुक्ति नहीं चाहते हैं, वो संविलियन चाहते हैं। तो दोस्तों, आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।